Welcome back to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम भारतीय लोकतंत्र की क्या कमियां या कमजोरियां हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके सोशल साइंस से रिलेटेड। तो इसमें क्या है भारतीय लोकतंत्र की कमी और कमजोरी। तो भारतीय जो लोकतंत्र है ये दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। अब दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र क्यों है? क्योंकि भारत की जनसंख्या सबसे ऊपर है, यानी जितनी भी देश है उन सब में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या वाला देश है वो भारत बन चुका है। हाल ही के जो रिपोर्ट आए हैं उसमें यही डाटा हमें देखने को मिलता है कि भारत का जनसंख्या चीन के जनसंख्या को भी पार कर चुका है। इसीलिए अभी विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश भारत बना हुआ है, तो इसीलिए इसको सबसे बड़ा लोकतंत्र भी कहते हैं। इसमें बहुत सारी क्या है खूबियाँ तो है लोकतंत्र की, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ कमी है, तो उन कमी को ही हम देखेंगे। तो कुछ उपलब्धियों के बावजूद भारतीय लोकतंत्र समस्याओं का समाधान समग्रता में नहीं कर पाया है। बहुत सारी उपलब्धियाँ हैं भारतीय लोकतंत्र की। सबसे बड़ा संविधान है, सबसे अच्छा लिखित संविधान है, ठीक है। तो ये बहुत सारी खूबियाँ है, लेकिन इसके बावजूद भी इसमें बहुत सारी समस्याओं का समाधान नहीं किया जा रहा है। कुछ कमियाँ रही है जी, इनमें निम्नलिखित शामिल है। इसमें बहुत सारी कमजोरियाँ देखने को मिलती है, कमियाँ देखने को मिलती है, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करने वाले हैं। तो इसका जो फर्स्ट पॉइंट है वो है, हालांकि सकल घरेलू उत्पाद में लगभग पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई है, पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे अभी भी कुपोषित हैं। जो सकल घरेलू उत्पाद होता है जीडीपी, इसमें पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई है, लेकिन पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे क्या है, अभी भी बहुत सारे बच्चे कुपोषित हैं, उनको पोषण युक्त आहार नहीं मिलता। फिर दूसरा जो पॉइंट है वो है, लोग अभी भी घोर गरीबी, अशिक्षा और बेरोजगारी में जी रहे हैं। अभी भी देश का जनसंख्या का एक भाग क्या है, गरीबी में, अशिक्षा में और बेरोजगारी में है। अभी भारत में क्या है, बेरोजगारी की संख्या दिन ब दिन बढ़ रही है। तो ये सब चीज़ भी किसी लोकतंत्र के गठन के लिए लोकतंत्र में चुनौती ही है। तीसरा पॉइंट, साठ प्रतिशत से अधिक भारतीय लोगों के पास स्वच्छता तक पहुंच नहीं है। साठ प्रतिशत तक जो लोग हैं वो क्या है, लोगों के पास में स्वच्छता की पहुंच नहीं है, यानी वो लोग स्वच्छ वातावरण में नहीं रहते।
चौथा जो पॉइंट है वो है आर्थिक विकास के साथ संस्थागत परिवर्तन नहीं हुए हैं। आर्थिक विकास के साथ जो संस्थागत परिवर्तन होना चाहिए वो अभी भी नहीं हुआ है। पांचवा पॉइंट है भारत की लगभग पैंतीस प्रतिशत आबादी अभी भी गरीबी रेखा से नीचे रहती है। भारत की जो पैंतीस प्रतिशत जनसंख्या है वो अभी भी गरीबी रेखा के नीचे है, यानी बीपीएल जिसे हम बोलते हैं उसमें। छः नंबर जो पॉइंट है वो है शासन में महिलाओं का प्रतिनिधित्व छः प्रतिशत भी नहीं है। छः प्रतिशत महिलाओं का प्रतिनिधित्व होना चाहिए लेकिन वो नहीं है। सात नंबर पॉइंट, हमारे समाज में सामाजिक आर्थिक असमानताएं विद्यमान है। अभी भी हमारे समाज में क्या होता है, जो सामाजिक और आर्थिक असमानता है वो देखने को मिलती है। आठ नंबर जो पॉइंट है वो है समाज जातिवाद में बटा हुआ है, सांप्रदायिक, भाषाई और क्षेत्रीय रेखाएं। समाज जो है वो जातिवाद में बटा हुआ है, जात पात को लेकर बटा हुआ है, संप्रदाय में बटा हुआ है, भाषा के आधार पर, और क्षेत्रीय भिन्नताएं तो देखने को मिलती ही है। और इन सब का फ़ायदा अभी के समय में ज़्यादातर जो नेता लोग हैं वो उठाते हैं। तो इस तरह से समाज में एक जातिवाद देखने को मिलता है। नौ नंबर जो पॉइंट है वो है राजनीति का अपराधीकरण हो गया है। धन और बाहुबल के प्रयोग ने लोकतंत्र में लोगों के विश्वास को हिला दिया। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। क्या है? राजनीति का अपराधीकरण। राजनीति में अभी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास धन और बाहुबल दोनों है, और वे लोग क्या करते हैं, अपना पैसे और शक्तियों का उपयोग करके लोकतंत्र में लोगों का जो विश्वास होता है उसको डगमगा दे रहे हैं। यानी किसी के पास अगर पैसा है तो वो पैसों को देकर बहुत सारे काम करा रहे हैं, फिर पैसे देकर क्या कर रहे हैं, दूसरे पार्टी से, एक पार्टी से दूसरे पार्टी में क्या हो रहा है, लोगों को लिया जा रहा है, यानी नेता भी क्या हो रहे हैं, खरीदे बेचे जा रहे हैं। तो ये अपराधीकरण हो गया। दस नंबर जो पॉइंट है वो है समाज को जाति, धर्म और पंथ के नाम पर विभाजित किया गया है। समाज में क्या है, जाति, धर्म और कौन से पंथ के हैं, इस सभी के आधार पर विभाजित करने का काम किया जा रहा है, जो भी लोकतंत्र की काफ़ी बड़ी एक कमजोरी है। ग्यारह नंबर जो पॉइंट है वो है बढ़ते भ्रष्टाचार ने राजनीतिक व्यवस्था में लोगों के विश्वास को हिला दिया है। लोकतंत्र को लोक कल्याण की कीमत पर आसानी से पैसा कमाने का साधन माना जाता है। अब क्या हो रहा है, भारतीय राजनीति में ये एक काफ़ी कॉमन चीज़ हो गया क्या, जो भ्रष्टाचार। भारतीय राजनीति व्यवस्था में लोगों को अब विश्वास नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि लोकतंत्र में नेता क्या करते हैं, जब वोट का टाइम आता है तब आपको बोलते हैं जो हम ये काम करेंगे वो काम करेंगे, लेकिन जैसे ही वोट में वो जीत जाते हैं, चुनाव में जीतने के बाद वो कुछ जितने वादे वो करते हैं उतने वो काम नहीं करते। और क्या होता है, एक बार चुनाव में सत्ता पर आ जाने के बाद वो सिर्फ पैसा कमाने पर ही ध्यान देता है, यानी अपनी तिजोरी भरे, जनता का कुछ काम हो नहीं हो उसको कुछ मतलब नहीं। तो इस तरह से ये भ्रष्टाचार काफ़ी फैल रहा है, जो कि लोकतंत्र के लिए काफ़ी बड़ी कमजोरी है। इन कमजोरियों को दूर करके ही क्या किया जा सकता है, लोकतंत्र को और अधिक मजबूत किया जा सकता है। क्योंकि भारत का लोकतंत्र विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। इसमें खूबियाँ तो है, साथ में ये कमियाँ भी है। इन कमियों को दूर करना काफ़ी ज़रूरी है। तो ये कमी काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके लिए जानना। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को और भी इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।